PATLIPUTRA UNIVERSITY के आपके पीजी रेगुलर कोर्स के लिए सेशन 22 से 24 का जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कब से आप कब तक जो है वो आप अपना एडमिशन करवा सकते हैं, साथ ही कौन से Documents लगेंगे, Fees कितनी होगी और भी जो इम्पोर्टेंट जो है इन्फॉर्मेशन है यहाँ आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो जो भी स्टूडेंट्स पीजी रेगुलर में जो है वो एडमिशन लेना चाहते हैं या उनका जो है वो मेरिट लिस्ट में नाम आया है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जो भी बातें होगी यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। देखिए नोटिस है ये जो है वो यहाँ पे आप वेबसाइट से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। पीजी रेगुलर का सत्र जो है वो 22 से 24 में प्रथम मेरिट लिस्ट के अनुसार विश्वविद्यालय के आपके यूनिवर्सिटी पीजी डिपार्टमेंट में नामांकन के लिए नामांकन लेने वाले छात्रों को सूचित किया जाता है कि दिनांक that means कि ये आज ही 27 सितंबर से लेकर 1 अक्टूबर तक अपना जो है वो नामांकन शुल्क ऑनलाइन जमा करके उसके उपरांत निश्चित रूप से 1/10 यानी कि 1 अक्टूबर तक अपना जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेंगे, नहीं तो आपका नामांकन रद्द हो जाएगा। तो यही है कि आपका जो है वो ऑनलाइन शुल्क आपको जो है वो नामांकन के लिए जो है वो जमा करना है first. Second more thing important कि इसमें जो है वो आपको 1 अक्टूबर से पहले जो है वो जाकर एडमिशन अपने रेस्पेक्टिव जो भी कॉलेज अलॉट हुई हैं उसके अनुसार जो है वो आपको करवा लेना है। Fees कितनी है, Fees स्ट्रक्चर जो है वो हम लोग देख लेते हैं आपका एम ए, एम एस सी और एम कॉम का। और यहाँ पे आपका जो है वो हम लोग देख रहे हैं कि कुछ जो है वो नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि आपका एम ए हो गया, ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स जिसमें कि प्रैक्टिकल नहीं होते हैं उनका 2560 है। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट कुछ प्रैक्टिकल होते हैं जैसे एम एस सी वगैरह में कुछ होते हैं तो 3060 है। और ज्योग्राफी के लिए आपका जो है वो 4060 जो है वो Fees है, वो आपको जो है वो आप ऑनलाइन करोगे तो वो आपको दिख जाएगी। लेकिन इस तरीके के जो है वो आप Fees देखोगे। यहाँ पे एक और ख़ास बात है आपको नोट करनी है कि यहाँ पे Fees के बारे में किसको जो है वो किन कैटेगरीज और यहाँ पे आपको किन कैटेगरी के स्टूडेंट्स को Fees नहीं लगेगा। यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो ट्रिकी है, यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे देखिए कहा गया है कि जो भी कैंडिडेट हैं S C S T category के हैं उनको Fees नहीं लगेगा, ये आप क्लियर कर लीजिए, S C S T students को Fees नहीं लगेगा। उसके बाद, उसके बाद जो है वो आपका गर्ल्स कैंडिडेट, तो गर्ल्स कैंडिडेट जितनी भी हैं उनको कोई भी कैटेगरी, नो मैटर आप जो है अनरिजर्व से आते हैं, E B C, E W S, S C, S T, तो आप जो भी कैटेगरी में है, तो यानी कि जो भी गर्ल्स कैंडिडेट हैं, आप सिंपल वे में ये समझिए कि जो भी गर्ल्स कैंडिडेट हैं उनको जो है वो Fees नहीं लगेगा, ठीक है। दूसरी ये बात ध्यान में रखिए कि S C S T students के बॉयज़ को भी यहाँ पे आपको Fees नहीं लगेगा, और गर्ल्स हैं तो यहाँ तो साफ लिख दिया कि कोई भी कैटेगरी के जो है वो आपको Fees नहीं लगेगा। I hope ये जो है वो आप इसमें कंफ्यूज ना होंगे। देखिए यहाँ पे Documents के बारे में क्या कहा गया गया है कि कौन से Documents वगैरह लग रहे हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो आपने फॉर्म भरा होगा ऑनलाइन, और ऑफर लेटर that means कि अलॉटमेंट लेटर की यहाँ पे आपका जो है वो एडमिशन के लिए जो है वो को जाना है। ऑनलाइन एडमिशन फ़ी रिसिप्ट यूनिवर्सिटी का फोटोकॉपी रखना है आपको। ऑनलाइन एडमिशन की जो एक Fees रिसिप्ट होगी, आप यहाँ पे जाने से पहले जो है वो जैसे कि यहाँ पे शुरू में कहा गया है, देखिए मैं एक बार दिखा देता हूँ कि ऑनलाइन जो है वो आपको शुल्क जो है ऑनलाइन जमा करना है, उसकी जो रिसिप्ट है वो आपको रखनी होगी। और उसके बाद टेंथ का मार्कशीट रखना है आपको, सर्टिफिकेट है और उसको जो है आपको self attest photocopy and original, तो ओरिजिनल भी रखना है, जमा नहीं होता वो बस देख के दे देते हैं। तो सेल्फ अटेस्ट करना है आपको, सेल्फ अटेस्ट का मतलब ये होता है सेल्फ अटेस्ट लिख दीजिए अपने फोटोकॉपी वाले पे, फोटोकॉपी वाले पे सेल्फ अटेस्ट लिख के नीचे जो है वो अपना साइन कर दीजिएगा और डेट हो सकता है तो डेट भी लिख दीजिएगा, ठीक है ना। और वैसे ही करना है आपको ट्वेल्थ के मार्कशीट पे। और आपके ग्रेजुएट मार्कशीट जो होंगे, आप कहीं जहाँ से भी आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है उसकी भी सेम जो है वो सेल्फ अटेस्टेड कॉपी और ओरिजिनल जो है वो लगाना है। माइग्रेशन इन, अगर मान लीजिए आप अदर यूनिवर्सिटी से आ रहे हैं तो आपको माइग्रेशन तो लगेगा ही और सीएलसी तो लगता ही है, ओरिजिनल लगेगा। हाँ, इसमें जो है वो कुछ चीज़ें जो है ओरिजिनल लगती है। कास्ट सर्टिफिकेट सेल्फ अटेस्ट कॉपी वही लिखा गया। मैं ये भी आपको सुझाव दूंगा कि ओरिजिनल भी लेके जाइए, चले जाइएगा, कहीं कहीं जो है वो तो मांग लिया जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पे आपका कह सकते हैं कि पहचान पत्र जैसे कि आधार कार्ड मांगा गया है और पासपोर्ट, पासपोर्ट साइज फोटो जो है वो तीन कॉपीज मांगी गई है। वेल, यही जो है वो कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहा था यहाँ पे। और यहाँ पे आप जो है जो भी स्टूडेंट जा रहे हैं उनको ऑल the best. And ये यही सब बातें थी। Fees के बारे में थोड़ा सा जो है वो एक्सप्लेन करना था, कैसे स्टूडेंट Fees के बारे में पूछ रहे थे, तो इस तरह का कहा है। जो भी स्टूडेंट्स जो आ रहे हैं सभी दोस्तों को ऑल the best. अपना जो है वो अच्छे से तरीके से वेरिफिकेशन और सारा जो है Documents तो मैंने बता दिया है, Documents वगैरह जो है वो जाकर अपना एडमिशन करवा सकते हैं। और सभी दोस्तों को ऑल the best. और इस वीडियो में बस इतना ही रखता हूँ, कोई भी सवाल तो मुझे पूछ सकते हैं। और यहाँ तक देख रहे तो वीडियो को लाइक करके ही जाना, मैं देखता हूँ कि वीडियो लाइक नहीं करते आप लोग, और चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए। मैं देखता हूँ कि ऑलमोस्ट 80 टू 85% स्टूडेंट्स ऐसे हैं अनसब्सक्राइब किए हुए हैं, वीडियो देखते हैं बट आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, थोड़ा सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि थोड़ा सा जो है मोटिवेशन बना रहे। वेल गाइस, रखते हैं यहीं तक वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, see you in the next one.